Hello, what's up guys? My name is Binod Bahadur Thapa and today in this video we will see how to add real-time clock to display date and time in our React project. आज हमें क्या करना है? आज गाइस आप देख सकते हो ये awesome date and then time जो आपको दिखाई दे रहा है, जो कि परफेक्टली काम कर रहा है। फिलहाल अभी मैंने होल्ड पे रखा है इसलिए ऐसा दिख रहा है आपको। ये आज हमें क्रिएट करना है, ये देख सकते हो आप, जो कि परफेक्टली चल रहा है, काम कर रहा है। तो आज हम रिएक्ट में एक रियल टाइम क्लॉक जिसमें डेट एंड देन टाइम हो, उसको हम कैसे बना सकते हैं या कैसे दिखा सकते हैं इन रिएक्ट, वो मैं आज आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले अभी तक अगर आपने <laughs> मेरा ये जावास्क्रिप्ट का जो वर्ल्ड बेस्ट कोर्सेज को चेकआउट नहीं किया, प्लीज़ कर लीजिएगा, क्योंकि मैंने एक एक घंटा, हाँ दोनों को मैंने एक एक घंटा, डेट एंड टाइम को एक घंटा, हमारे जो टाइमिंग इवेंट्स है उनको मैंने एक घंटा लगा, आई मीन बेसिकली दो घंटे में एक्सप्लेन किया। तो वो जो दो घंटे का पार्ट को आज मैं यहाँ पे आपको आई गेस दस पंद्रह मिनट में बताने वाला हूँ। तो प्लीज़ कुछ भी अगर डाउट आपको रहा तो इस वीडियो को जरूर चेकआउट कर लीजिएगा, बहुत मेहनत करके बनाई है मैंने, ठीक है। ऑलराइट, तो देख लीजिए। एंड हमेशा की तरह बताना चाहूँगा, मैंने पूरा यहाँ पे एक एक चीज़ रखा है कि ओवरव्यू, आज हम क्या क्या करने वाले हैं, स्टेप्स कौन कौन से होंगे, क्लीन अप फंक्शंस की क्या नीड है, एंड बहुत सारी चीज़ें हैं, इवन यूज इफेक्ट आपको दिख रहा है। तो ये जो पार्ट है ये मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा, बट मैं डायरेक्टली यहाँ पे आपको बताता हूँ, ठीक है, कैसे हम ये कर सकते हैं। क्योंकि अगर हम फर्स्ट ग्लैंस में अगर इसको हम देखना चाहें तो आपको तो लगेगा कि यार ये तो बहुत बेसिक्स है, like we have one date, एक बीच में हाइफन है एंड देन एक टाइम है जो कंटिन्यूसली चल रहा है, बेसिकली एक एक्चुअल digital clock हम इसको बोल सकते हैं, राइट। तो to do list and then input field, उसके बीच में ये डेटा है, है ना। एक काम करते हैं ना, तो टू डू लिस्ट यहाँ पे है and then we have our form. तो uh, ये जो पार्ट है ठीक एच वन के नीचे uh, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ इस तरीके से डेट, ठीक है, ऑब्वियसली मुझे यही तो चाहिए। And we have one class name and that is date hyphen time, perfect, ठीक है। अब अगर इतना मैं लिखता हूँ एंड अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ तो आपको कुछ दिख नहीं रहा है, and the reason is simple कि यहाँ पे मुझे वो टू डू चाहिए था, ना कि हेल्प, है ना। एंड ऑलरेडी वो इधर है, इसको अब मैं कर देता हूँ कमेंट। तो कोई आई मीन ये हमने फर्स्ट वीडियो में देख लिया था, कल के दिन मैंने हेल्प वाले में आपको स्प्रेड ऑपरेटर बताया था, दैट्स वाई, बट या आई थिंक अब परफेक्ट है, दिस इज इट। चलो थोड़ा सा लिख के रख देते हैं, देखने में भी अच्छा लगेगा ना, अभी तक हमने जितना किया है। So it's a mango, perfect, all right. तो गाइस uh, देख लीजिए डेट एंड देन टाइम। तो सबसे पहले काम करते हैं ना, ये रियल टाइम जो चल रहा है उसके बदले एटलीस्ट क्या मैं ये डेट एंड देन जो टाइम है मैं दिखा सकता हूँ। एंड सेकेंड थिंग ये है, क्या मेरा ये जो डेट है वो तो चलो एक कांस्टेंट है, एक बार ट्राई कर लेते हैं, वो तो चलो एक कांस्टेंट है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट ये जो पर्टिकुलर मेरा जो टाइम है ये तो like after every one second वो अपडेट हो रहा है।
आफ्टर एवरी वन सेकेंड वो अपडेट हो रहा है एंड वो कैसे हो रहा होगा, राइट? लाइक ऑब्वियसली अब अगर आपने जावास्क्रिप्ट पढ़ा है देन आपने बहुत इजीली गेस कर चुका होगा, एंड दैट इज कि हम यहाँ पे इधर सेट टाइम आउट और इधर हम सेट इंटरवल इसके साथ हम खेल सकते हैं। दोनों में कंफ्यूजन हो सकता है कि शायद, अ, ये था कि वो था, है ना, ये कंफ्यूजन एकदम नॉर्मल है, कोई प्रॉब्लम नहीं, बट एटलीस्ट आपने set time out and then set interval मन में सोचा, वही बहुत बड़ी बात है। लेकिन क्या रिएक्ट में भी हम उसी तरीके से करेंगे, है ना? लेट्स चेक इट आउट, है ना। ऑलराइट, एंड, uh, यहाँ पे हम चलते हैं, हेल्प को मैं हटाता हूँ, अब मैं ऐप को हटाता हूँ, यहाँ पे मैं चलता हूँ। Even we don't need, uh, this C S S part also, ठीक है। ध्यान से देखिएगा, इस जगह पे चल रहा हूँ, टू डू कर देता हूँ, uh, डेट एंड टाइम, ठीक है, इस तरीके से ध्यान से देखिए। एक काम करता हूँ मैं यहाँ पे कॉन्स्ट नाउ करके, uh, new and then date, obviously like इस तरीके से हम अपना डेट ले सकते हैं, ये तो हमें मालूम था, है ना। अब const, uh, formatted date will be equal to now dot, एक हमने पढ़ा था to local date string something करके रहता है, लोकल या लोकली करके। ये द बेस्ट पार्ट ये है ना कि अगर ये एक मेथड हम यूज़ करते हैं, है ना, तो मतलब मज़ा आ जाएगा आपको, है ना। मैं क्या करूँगा, इसको कॉपी करूँगा, instead of date I mean date <laughs> मैं इसको पेस्ट कर दूँगा, ठीक है। लेट चेक इट आउट क्या होता है। यहाँ पे मैं चला, ओ माय गॉड, देखिए ये जो डेट है एंड देन <laughs> ये जो डेट है मुझे मिल गया। ये है ना कितना ज़्यादा ऑसम कि मुझे डेट यूँ चुटकी में मिल गया। But what about time, time क्या मैं इस तरीके से गेट कर सकता हूँ? लेट चेक इट आउट, है ना। सो मैं यहाँ पे चला const, uh, formatted time will be equal to now dot, again इसका भी टू लोकल टाइम करके रहता है कुछ तो भी, टू लोकल टाइम स्ट्रिंग, ठीक है, परफेक्ट, ऑलराइट। अब ये जो फॉर्मेटेड टाइम है इसको भी मैं कॉपी करूँगा, यहाँ पे टाइम के बदले इसको मैं यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है, ये मैंने ट्राई किया। अब मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ तो एक चीज़ देखो, यहाँ पे तो ये कॉन्स्टेंटली चल रहा है, बट इन आवर केस मैं जब इसको रिफ्रेश करूँगा, अभी देखो five forty two thirty six, the moment मैं रिफ्रेश करता हूँ आप बहुत क्लियर देख सकते हो। पहली बात तो वो डेटा गायब हो गया यहाँ से, इट डजेंट मैटर, बट जो टाइम था फोर्टी टू थर्टी सिक्स था, but now it's forty two forty eight. So फिर से मैं अगर रिफ्रेश करूँगा तो इट मे पॉसिबल वो फोर्टी थ्री हो जाए, एंड वो हुआ भी, लाइक पाँच बज के I mean five forty three and then zero one second. तो यहाँ पे मुझे मैनुअली खुद से पेज को रिफ्रेश करना पड़ रहा है to get the current time. तो अब मैं ऐसा कौन सा मेथड यूज़ करूँ इन रिएक्ट जिसके चलते ऑटोमेटिकली आफ्टर वन सेकेंड मेरा ये जो फंक्शन है वो कॉल हो जाए। तो आपको ये सोचना है कि मैं जावास्क्रिप्ट में ऐसा कौन सा मेथड था जिसके चलते मैं बस आफ्टर एवरी वन सेकेंड ये जो पर्टिकुलर फंक्शन उसको मैं कॉल कर सकूँ। सो, उसके लिए ही वी हैव अ सेट interval जहाँ पे we have one call back function, ठीक है। एंड then, uh, आपको एट द एंड में ये लिखना है कि ये जो पर्टिकुलर कॉल बैक फंक्शन है after every, uh, like is it a millisecond और आफ्टर एवरी सेकेंड और आफ्टर एवरी आवर या जो भी हो, लाइक कब आपको कॉल करना है, कब इस कॉल बैक कॉल को आपको कॉल करना है, ठीक, I mean call back function को आपको कॉल करना है। लेट्स से 1000, एंड ये जो वैल्यू है ये होती है आपकी मिली सेकेंड में। So 1000 equals your 1 second, 1000 milliseconds equals your 1 second. तो अब इस पर्टिकुलर सेट इंटरवल के अंदर ये जो तीनों के तीनों कोड है मैं यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा, दिस इज इट। तो अब आप सोचो हम क्या कर सकते हैं। तो अब एक और चीज़ हम कर सकते हैं, क्यों ना, अ, कॉन्स्ट गेट, अ, डेट टाइम इस तरीके से करते हैं एंड इसको कॉपी करके यहाँ पे मैं फंक्शन को कॉल कर दूँ ऐसे। लेट्स से, मतलब ये भी तो ऑब्वियसली मैं कर ही सकता था, बट यहाँ पे आप देखो क्या हो रहा है, यहाँ पे formatted date is not defined. तो गाइस मैं वापस बैक टू उसी जगह पे आ गया। तो हम क्या करेंगे, ये जो भी डेटा है ये अपनी जगह सेट है, हमें ये मालूम था कोई भी डेटा अगर कॉन्स्टेंटली चेंज हो रहा हो in React we need to use state. ये बात आपको कभी नहीं भूलना है गाइस। तो मैं वापस यहाँ चलूँगा, ठीक है। अब यही है गाइस रूल, यही बोलता है, चलो date, uh, time comma set, uh, date and then time. So we have a useState for the same and, uh, फिलहाल मैं एम्प्टी रख देता हूँ इसको, ठीक है, डेट एंड देन टाइम। अब देखो ये जो set date and then time है इसको मैं कॉपी करूँगा यहाँ पे, क्योंकि देखो ये ऑब्वियस है कि ये जो पार्ट है एंड देन ये वाला जो पार्ट है मुझे बराबर डेट आ रहा है। तो मैं लाइक, uh, एंड ये जो पर्टिकुलर पार्ट होगा ये ऑलवेज लाइक आफ्टर 1000 मिली सेकेंड ये वापस से कॉल होने वाला है। तो मैं क्या करूँगा, इसको मुझे यहाँ पे डालना है, राइट। तो मैं बहुत easily fat arrow function, uh, formatted date, एक hyphen formatted date and then we have a formatted, uh, time. या दिस इज इट। सी अब, अब कितना लाइफ हमारा इजी हो गया ना, क्योंकि रिएक्ट भी बोलता है कि कुछ भी डेटा चेंज हो रहा हो तो आप स्टेट यूज़ कीजिए। मैंने स्टेट यूज़ की, ये दो, दोनों में मेरा डेटा है, मुझे मालूम है, मैंने यहाँ पे इस तरीके से डाल दिया। अब सेट डेट टाइम में इसको इस तरीके से ऐड करने का मतलब ये है, now after every one, uh, uh, second मेरा ये जो date and I mean date time वाला ये जो स्टेट वेरिएबल इसकी वैल्यू चेंज हो रही होगी, ये keeps, it will keep updating, ठीक है। तो मैं अब उस पर्टिकुलर पार्ट को यहाँ पे इस तरीके से ऐड कर दूंगा, ठीक है। ये मैंने ऐड कर दी, ये पर्टिकुलर लाइन मैंने यहाँ पे ऐड कर दी एंड ये मैंने ऐड कर दी। एंड अब अगर मैं यहाँ चलता हूँ, एक बार रिफ्रेश करता हूँ एंड बूम गाइस, सी मेरा काम हो गया खत्म।
आप देख सकते हो कि ये जो मेरा पार्ट है कितनी ईजिली मैंने अचीव कर ली। हाँ, मैं ये तो नहीं बोलूँगा एकदम ईजी, क्योंकि फर्स्ट टाइम तो आपको सोचने पे ये मजबूर करेगा कि ये जो पार्ट है, अच्छा इसको सेट डेटा में इस तरीके से हम डालेंगे, इसका ऐसा पार्ट है सेट इंटरवल ऐसा। तो डेट हमने देखा, हमने सेट इंटरवल को देखा एंड ये कितना इजीली हमारा काम हो गया। अब यहाँ पे एक चीज़ है कि गाइस ये जो पार्ट है इसमें मेमोरी लीक्स का डर होता है एंड वो मेमोरी लीक्स एंड ऑल क्या है, प्लीज़ उसके लिए आपको वीडियो देखना पड़ेगा। बट मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, इस, इस वाले पर्टिकुलर पार्ट को सेट इंटरवल में ना हमारे पास ऑलवेज एक चीज़ रहता है एंड दैट इज़, uh, इंटरवल कर लीजिए। कभी भी ये जो डेटा है आप इसको क्लीन कीजिए, क्योंकि ये जो डेटा है ऑलवेज आफ्टर एवरी वन सेकेंड ये चल ही रहा होता है। मैं बता रहा हूँ इसका क्या मतलब होता है, ध्यान से देखिए। हाँ, कंसोल कर रहा हूँ कहीं पे नहीं, इस जगह पे देखना। अब भी कंसोल डॉट लॉग है, है ना, मैं ये लिखता हूँ एंड यहाँ पे देखो, ये देखो, अब नो मैटर व्हाट ये चलता ही जाएगा, चलता ही जाएगा, चलता ही जाएगा। आफ्टर एवरी वन सेकेंड वापस से कंपोनेंट को रेंडर कर रहा है, आई मीन स्टेट चेंज हो रहा है ना हमारा, इसके after every one thousand, uh, milli second या वन सेकेंड स्टेट चेंज हो रहा है इसकी, and the moment state change हुआ ये वापस री रेंडर हुआ, एंड ये वापस री रेंडर हुआ तो उसके चलते ये वापस से कॉल हो गया, इसलिए ये लाइफ टाइम में चलता ही जाएगा। एंड एक चीज़ मैं क्लियर करना चाहता हूँ, ये जो चलते जा रहा है ना ये कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये कोई प्रॉब्लम नहीं, मैं जस्ट बता रहा हूँ कि आप इससे कोई किसी न किसी को शायद ये प्रॉब्लम आ सकता है, वो कमेंट करेंगे बोल के अरे यार इसमें तो ये प्रॉब्लम है, बट मैंने पहले ही दिखा दिया कि ये कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये छोटी बात है, इट्स फाइन। लगे तो आप इसको ऊपर कर दो, अभी आपको नहीं मिलने वाला क्योंकि हमने बाहर में कुछ रखा ही नहीं है, <laughs> ठीक है। बट, uh, जो भी हो आपको पता चला कि क्या हो रहा है, like after every one second state update हो रही है, हमारा ये कंपोनेंट री रेंडर हो रहा है, जिसके कारण अगर बाहर कुछ भी कंसोल रहेगा कंटिन्यूसली वो चलता रहेगा एंड ये परफेक्टली फाइन है, कोई प्रॉब्लम नहीं। बट बिहाइंड द सीन जब आप सेट इंटरवल यूज़ करते हो एंड उसको आप keeps calling you know like after every one second, तो वो मेमोरी लीक का एक प्रॉब्लम होता है जो हम आगे जब useEffect पढ़ेंगे एकदम डिटेल में तब मैं आपको बताऊंगा। बट मैंने यहाँ पे चीज़ें लिख के रखी हुई है, ध्यान से देखना, ये देखो, ठीक है। We need to use the useEffect clean up function. तो हम क्या करते कभी भी, यहाँ पे मैं चलूँगा, ये मैंने अपने वो इवेंट वाले में बताया था, इसलिए मैंने कहा ना स्टार्टिंग में मैंने एक घंटा लगा के बताया था, मतलब एक घंटे को आप दस मिनट में तो समझ नहीं सकते, इतने होशियार तो हम नहीं है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं यहाँ पे जो भी हमारा इंटरवल होता है उसको एक वेरिएबल में असाइन करा देते हैं, है ना। And by default we have one method called clear interval and उसमें हम ये पास करते हैं। बट अब ये जो पर्टिकुलर पार्ट है इसको मैं useEffect के अंदर लिखना चाहूँगा, है ना।
फिलहाल useEffect <laughs> आप देखोगे तो useEffect एंड ये जो सेट इंटरवल में आपको कोई डिफरेंस नहीं मिलने वाला। सेट इंटरवल, useEffect, ये आपका एक कॉल बैक फंक्शन, ये आपका एक call back function. Here we have to assign, we have to define the time कितने मिली सेकेंड में, आई मीन मिली सेकेंड में टाइम डिफाइन करना, बट यहाँ पे हम एक डिपेंडेंसी एरे पास करते हैं एंड इसको एम्प्टी रखा, इट मीन्स कि बस ये फर्स्ट टाइम ही कॉल होगा। अब ये सब कुछ उठा के मैं यहाँ पे रखने वाला हूँ। एंड डोंट वरी, ये जो पर्टिकुलर पार्ट है अगर आप इतना लिख के छोड़ दोगे ना, जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले किया था, आपका ये काम कर चुका, आपका ये परफेक्टली काम कर रहा, कोई प्रॉब्लम नहीं है यहाँ पे। बट वही एक प्रॉब्लम है कि मुझे मेमोरी लीक्स वाला प्रॉब्लम नहीं चाहिए था, है ना। तो वो आगे हम देखेंगे, डोंट वरी जब useEffect आएंगे। बट अभी एक सिंपल सा यही रूल है कि, अ, useEffect बाय डिफॉल्ट हमें क्लीन अप फंक्शन देता है, तो और रिटर्न एक कॉल बैक फंक्शन एंड यहाँ पे क्लियर इंटरवल। देखो ये, ये जो पार्ट है, इतना पार्ट एंड ये जो पार्ट है ये बाय डिफॉल्ट जावास्क्रिप्ट का ही है। जस्ट मैंने useEffect यूज़ की एंड क्लियर इंटरवल यहाँ पे मैंने इस तरीके से रख दिया। इतना अगर मैं करता हूँ तब भी आपका ये चलना सेम वैसा ही जैसे पहले चल रहा था। बट एक चीज़ है जो जब हम useEffect पढ़ेंगे तब मैं आपको बताऊंगा एंड क्या इसका एडवांटेज है and why we need to have this clean up function in useEffect, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सो या गाइस दिस इज इट। मैंने जानबूझ के इसके लिए एक सेपरेट वीडियो बना ताकि मैं आपको ये दिखा सकूं कि एक डेट को ऐड करने के लिए भी आपको कितना कुछ सोचना पड़ता है। एंड अगर आप कुछ ने कुछ भी बाहर आप रख देते तो आपने देखा वो प्रॉब्लम हो रहा था, इवन अभी भी होगा एंड वो perfectly like fine, it's perfectly fine, ठीक है। सो या दिस इज इट, आज इस वीडियो के लिए इतना ही एंड मैं आशा करता हूँ आपको वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा। गाइस प्लीज़ ये जो कोर्स है आई थिंक डेट, uh, मैंने या तो एकदम एंड में होगा इसके या तो इसके एकदम स्टार्टिंग में आपको मिल जाएगा। बाकी की प्लेलिस्ट को चेकआउट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। एंड अब हम कल के दिन ही देखेंगे क्या, कल के दिन देखेंगे कि ये सॉरी नॉट दिस पार्ट, ये वाला पार्ट डिलीट कैसे कर सकते हैं एंड क्लियर ऑल वाला फंक्शनैलिटी को हम कैसे अचीव कर सकते हैं, ये अब हम कल के वीडियो में देखने वाले हैं। एंड अगर आपको लगता है कि आप इसको खुद से कर सकते हो देन इट्स बेस्ट, मुझे बहुत खुशी होगी, आप कमेंट करके बता दीजिएगा, ठीक है। सो गाइस वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों को भर भर के शेयर। एंड, uh, बताना चाहूँगा our next target is 1 million subscriber. So अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ कीजिए, क्योंकि जस्ट ये हमारा पहला प्रोजेक्ट है एंड इतना इंटरेस्टिंग है, कितना कुछ हमें सीखने मिल रहा है। आगे तो और एडवांस आएंगे तो और मज़ा आ जाएगा आपको। तो गाइस मिलता हूँ मैं अब आपको नेक्स्ट वीडियो में। Till then guys thank you so much, take care.